हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S smart classes में। जैसे कि हम सीटेट सेकंड पेपर के लिए NCERT की SST कंप्लीट कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में हम पॉलिटी का CLASS-6 का चैप्टर 7 कंप्लीट करेंगे। इससे पहले देखिए आपकी ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुकी है, हिस्ट्री की क्लास रोज़ 10 बजे होती है और साथ ही में पॉलिटी क्लास, क्लास रोज़ आपकी 12 बजे होती है। आज का देखिए चैप्टर है ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। चैनल पर पहली बार आए हों तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। पिछले चैप्टर में देखिए आप लोगों, आप लोग पढ़ चुके हैं गांव का प्रशासन क्या होता है, शहरों का प्रशासन क्या होता है। अब हम यहाँ पर देखेंगे ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं मैंने उनको हाईलाइट कर रखा है। इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। इस चैप्टर में देखिए हम पढ़ेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका के कौन-कौन से साधन होते हैं, सभी को आजीविका चलाने के समान अवसर उपलब्ध होते हैं या नहीं, कैसे एक दूसरे की जीवन परिस्थितियां एक दूसरे से मिलती हैं, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में आपको देखने को मिलेंगी। ये देखिए एक गांव का पूरा चित्र दिखाया हुआ है, इसमें अलग-अलग लोग हैं। देखिए कोई नाव चला रहा है, ये देखिए पेड़ के पास एक लड़की खड़ी है, ये खेत है। ऐसे देखिए इसमें पूरे गाँव के बारे में वर्णन किया गया है। स्टार्ट करते हैं कलपट्टू गाँव। तमिलनाडु के समुद्र तट के पास एक गांव है कलपट्टू। तो याद रखिएगा कलपट्टू गांव कहाँ है, तो स-, तमिलनाडु में समुद्र तट के पास। यहाँ लोग कई तरह के काम करते हैं। दूसरे गांव की तरह यहाँ भी खेती के अलावा कई काम होते हैं, जैसे टोकरी, बर्तन, घड़े, ईंट, बैलगाड़ी इत्यादि बनाना। तो देखिए इंपॉर्टेंट है कि कलपट्टू गाँव के क्या-क्या काम हैं, तो ये देखिए काम है, इनको याद रखिएगा। कलपट्टू में कुछ लोग नर्स, शिक्षक, धोबी, बुनकर, नाई, साइकिल, अ, ठीक करने वाले और लाहौर के रूप में अपनी सेवाएँ देते हैं, लोहार के रूप में अपनी सेवाएं देते हैं। यहाँ कुछ दुकानदार एवं व्यापारी भी हैं। जो मुख्य गली है वह बाजार की तरह दिखती है, उसमें आपको तरह-तरह की छोटी दुकानें दिखेंगी, जैसे चाय, सब्जी, कपड़े की दुकान तथा दो दुकानें, बीज और खाद की चार दुकानें, चाय की जहाँ टिफ़िन भी मिलती है। तो देखिए प-, हर गांव में ऐसा होता है कि अलग-अलग चीज़ें होती हैं, नर्स, शिक्षक, धोबी, सभी चीज़ें होती हैं, बाजार होती है, दुकानें होती हैं, तो हर जगह देखिए चीज़ें होती हैं। यहाँ पर कलपट्टू नाम के एक गाँव का वर्णन किया गया है। आगे देखिए टिफ़िन का मतलब होता है खाने पीने की हल्की फुल्की चीज़ें, जैसे सुबह इडली, डोसा व उपमा मिलता है। तो याद रखिएगा कलपट्टू गांव में नाश्ते के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, इडली, डोसा, उपमा का। और शाम के नाश्ते में वड़ा, बौड़ा व मैसूर पाक मिलता है। चाय की दुकानों के पास एक कोने में लोहार का परिवार रहता है, उसके घर की, घर में ही लोहे की चीज़ें बनाने का काम होता है। बगल में साइकिल की मरम्मत की एक दुकान है, वहाँ साइकिल किराए पर भी मिलती है। नेक्स्ट देखिए जो जो इंपॉर्टेंट है वही वही मैं आपको बता दे रही हूँ, बाकी पूरी कलपट्टू गांव की कहानी है। गांव छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरा हुआ है। सिंचित जमीन पर मुख्यतः धान की खेती होती है। तो मुख्यतः कलपट्टू गांव में किसकी खेती होती है, धान की खेती होती है, याद रखिएगा।
ज़्यादातर परिवार खेती द्वारा अपनी आजीविका कमाते हैं। यहाँ आम और नारियल के काफ़ी बाग हैं। कपास, गन्ना और केला भी उगाया जाता है। तो क्या क्या चीज़ें यहाँ पर उगाई जाती हैं कलपट्टू गाँव में, सभी इंपॉर्टेंट है, देखिए याद रखिएगा, हाईलाइट भी कर रखा है मैंने। कुछ लोगों से मिले जो कलपट्टू के खेतों में काम करते हैं और देखें कि हम उनकी आजीविका के बारे में क्या सीख सकते हैं। ये देखिए धान की रोपाई है, ऐसे धान को रोपा जाता है। इसमें देखिए लिखा भी हुआ है कि धान की रोपाई कमर कमर तोड़ काम है। ऐसे झुक कर देखिए एक एक पेड़ को लगाया जाता है। तो इसमें आगे देखिए कहानी दी हुई है। तुलसी से गांव के बारे में जब पूछा गया, जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया कि आजीविका के बारे में क्या सीख सकते हैं, उन लोगों से पूछते हैं जो कलपट्टू गांव के हैं। तो तुलसी नाम की एक लेडीज़ से पूछा गया तो उसने सारा वर्णन किया कि हम लोग धान की खेती करते हैं, धोबी लोग कपड़े धोते हैं, ऐसे ही जो लोहार होते हैं वो लोहे का काम करते हैं। यही सारा वर्णन है यहाँ पर, देखिए कुछ खास नहीं है। आगे जो भी इम्पोर्टेंट है वो देखिए यहाँ से, हमारे देश के ग्रामीण परिवार में से करीब चालीस प्रतिशत खेतिहर मजदूर हैं। कुछ के पास ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़े हैं, बाकी तुलसी की तरह भूमिहीन हैं। कई बार जब पूरे साल उन्हें काम नहीं मिल पाता तो मजबूरन काम की खोज में उन्हें दूर दराज के इलाकों में जाना पड़ता है। इस तरह पलायन कुछ विशेष मौसमों में ही होता है। तो देखिए हमारे देश में भी पूरे देश की अगर बात की जाए तो लगभग चालीस प्रतिशत खेतिहर मजदूर हैं। बाकी ऐसे लोग होते हैं जिनके पास खुद की खेती नहीं होती, दूसरों के खेत लेकर उन, उस पर काम करते हैं और उसका वो लोग अनाज या पैसे के रूप में अदा करते हैं। नेक्स्ट है देखिए शेखर। शेखर नाम का देखिए एक लड़का है, उससे भी कलपट्टू गांव की ही कहानी पूछी गई। उसने भी अपने शब्दों में जो भी वहाँ था उसने बताया। इसमें भी देखिए कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं। तो देखिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको बीज, खाद, कीटनाशक खरीदने के लिए साहूकार से, जो बड़े बड़े गांव में साहूकार होते हैं, उनसे कर्ज लेना पड़ता है और बाद में धीरे धीरे वो अपनी जो फसल होती है उसी को बेचकर उस कर्ज को चुकाते हैं। अगर बीज अच्छी किस्म के नहीं होते तो फसल को कीड़ा लग जाता है और पूरी फसल बर्बाद हो जाती है। तो देखिए कभी कभी ऐसा भी होता है कि बीज खराब मिल जाते हैं और फसल पूरी बर्बाद हो जाती है, जिसके कारण जो किसान होता है बहुत ही ज़्यादा कर्ज में डूब जाता है। बारिश पूरी नहीं होने पर भी फसल खराब हो सकती है। ऐसी स्थिति में किसान अपना उधार नहीं चुका पाते। कई बार परिवार चलाने के लिए उन्हें पैसा कर्ज के तौर पर लेना पड़ता है। तो खेती करने के लिए तो देखिए लेना पड़ता है, लेना ही पड़ता है, साथ ही में परिवार चलाने के लिए भी कुछ किसानों को कर्ज लेना पड़ता है जब उनकी फसल अच्छी नहीं हो पाती है। कई क्षेत्रों में किसानों ने कर्ज के बोझ से दबकर आत्महत्या तक कर ली। अब देखिए कर्ज ले लेंगे और उसके बाद खाद्यान्न भी अच्छा नहीं होगा, फसल जो होगी अच्छी नहीं होगी, तो उनको और कर्ज में वो डूबते जाएंगे। और उसके बाद कई किसान ऐसे भी हैं जिन्होंने कर्ज के बोझ में दबकर आत्महत्या तक कर ली है। रामलिंगम और करु करुथम्मा। तो देखिए अभी जो ऊपर कलपट्टू गांव आपने पढ़ा तो वहाँ पर बहुत सारे तो खेतिहर किसान थे, साथ ही में जो रामलिंगम और करुथम्मा थे ये वहाँ के मान लीजिए साहूकार थे। इनसे लोग ज़मीन लेते थे और उसमें खेती करते थे, उसके बदले में इनको अनाज या पैसे के रूप में चुकाते थे। तो देखिए रामलिंगम जो था उसके परिवार के पास ज़मीन तो थी ही, साथ में चावल की एक मिल भी थी और बीज व कीटनाशक बेचने के लिए एक दुकान भी थी। चावल की मिल में उन्होंने कुछ अपना पैसा लगाया और थोड़ा सरकारी बैंक से कर्ज लिया। वे कलपट्टू और आसपास के गाँव से ही धान खरीदते हैं। चावल का, मिल का चावल आसपास के शहरों के व्यापारियों को बेचा जाता है। इससे उनकी अच्छी खासी कमाई हो जाती है। तो देखिए, जो बड़े लोग होते हैं, जो साहूकार होते हैं, उनके पास पैसा आता ही जाता है और जो किसान होते हैं, अगर उनकी फ़सल नष्ट हो गई तो वो यहाँ से बर्बाद हो जाते हैं। भारत के खेतिहर मजदूर और किसान। भारत में जो खेतिहर मजदूर हैं और किसान हैं, उनके बारे में देखिए दिया हुआ है यहाँ पर। कलपट्टू गाँव में तुलसी की तरह के खेतिहर मजदूर हैं, शेखर की तरह के छोटे किसान हैं। तो शेखर देखिए छोटा किसान था, उसके पास दो एकड़ ज़मीन थी, लेकिन जो तुलसी थी उसके पास ज़मीन नहीं थी, वो रामलिंगम से ज़मीन लेकर उसी में खेती करती थी। और रामलिंगम जैसे बड़े किसान हैं। भारत के प्रत्येक पाँच ग्रामीण परिवारों में से लगभग दो परिवार खेतिहर मजदूरों के हैं। ऐसे सभी परिवार अपनी कमाई के लिए दूसरे के खेतों पर निर्भर रहते हैं। इनमें से कई भूमिहीन हैं और कईयों के पास ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़े हैं। तो देखिए, भारत, पूरे भारत की बात की जाए तो यही भारत में भी है, ज़्यादातर ग्रामीण परिवार हैं और प्रत्येक पाँच ग्रामीण परिवारों की में से अगर बात करें तो दो परिवार ऐसे होंगे जो खेतिहर खेतिहर मजदूर होंगे। खेतिहर मजदूर मतलब ये हो गया कि वो लोग अपनी कमाई के लिए दूसरे के खेतों पर निर्भर रहते थे, कुछ के पास थोड़ी मोड़ी ज़मीन होती भी थी। शेखर जैसे छोटे किसानों को लें तो उनकी ज़रूरतों के हिसाब से खेत बहुत ही छोटे पड़ते हैं। भारत के अस्सी प्रतिशत किसानों का यही हालत है। भारत के केवल बीस प्रतिशत किसान रामलिंगम जैसे बड़े किसानों की श्रेणी में आते हैं। तो देखिए, अगर बात करें भारत में खेती, किसान तो बहुत हैं, लेकिन बीस प्रतिशत हैं केवल ऐसे जिनके पास अच्छी खासी खेती है और दूसरों को खेत देते हैं। बाकी अस्सी प्रतिशत किसान ऐसे हैं जो दूसरों की खेती पर निर्भर रहते हैं, दूसरों से खेत लेते हैं और उनका कर्ज चुकाते रहते हैं। एक किसान गाँव की अधिकतर ज़मीन पर खेती करते हैं। उनकी उपज का बहुत बड़ा भाग बाज़ार में बेचा जाता है। कई बड़े किसानों के अन्य काम धंधे भी शुरू कर दिए हैं, जैसे दुकान चलाना, सूद पर पैसा देना, छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ चलाना इत्यादि। आगे देखिए, इसी में दिया हुआ है कि हमने कलपट्टू में होने वाली खेती के बारे में पढ़ा। ग्रामीण क्षेत्रों में खेती के साथ साथ लोग जंगल की उपज और पशुओं आदि पर भी निर्भर रहते हैं। उदाहरण के लिए गाँव में कुछ, भारत में कुछ गाँव में खेती और जंगल की उपज दोनों ही आजीविका का महत्वपूर्ण साधन है। जैसे महुआ बीनना, गाँव में आप लोगों ने सुना होगा कि लोग महुआ बीनने जाते हैं, तेंदू के पत्ते बीनते हैं, इनको फिर बेच देते हैं, शहद निकालते हैं, व्यापारियों को बेचने के काम आते हैं, या अतिरिक्त आय में मदद करते हैं। इसी तरह सहकारी समिति को या पास के शहर के लोगों को दूध बेचना भी कई लोगों के लिए आजीविका कमाने का मुख्य साधन होता है। तो बहुत सारे देखिए लो, लोग जो होते हैं जानवरों को रखते हैं, दूध बेचते हैं। तो हम यहाँ पर चैप्टर ही है देखिए ग्रामीण क्षेत्र की आजीविका। तो एक तो अभी तक आपने पढ़ा कि कृषि से ग्रामीण क्षेत्र की आजीविका सबसे ज़्यादा चलती है, सबसे ज़्यादा जो लोग हैं कृषि पर ही निर्भर रहते हैं। साथ ही में देखिए कृषि के साथ साथ पशुपालन पर भी कुछ लोग निर्भर रहते हैं, कुछ जंगलों पर, जंगलों से जो प्राप्त उत्पाद होते हैं उनको भी बेचते हैं और उस पर भी कुछ लोग इकट्ठे रहते हैं। तो मेन यहाँ का पूरा पॉइंट यही था। आगे देखिए समुद्र तटीय इलाकों में हम देखते हैं कि पूरे पूरे गांव मछली पकड़ने में लगे हुए हैं। तो देखिए समुद्र तटीय इलाकों की बात की जाए तो वहाँ पर लोगों को आजीविका का साधन क्या है, मछली पकड़ना। मछली पकड़ते हैं, उसको बेचते हैं और खाते भी हैं, तो वही उनका आजीविका का साधन हो जाता है।
यहाँ पर देखिए नागालैंड के सीढ़ी नुमा खेत के बारे में कुछ दिया है। एक गाँव है जिसका नाम चिजामी है। यह नागालैंड के फेक ज़िले में है। इस गाँव में रहने वाले लोग चखेसंग समुदाय के हैं। वे सीढ़ी नुमा खेती करते हैं। इसका मतलब है कि पहाड़ी ढलाऊ ज़मीन को छोटे छोटे सपाट टुकड़ों में बांटा जाता है और उस ज़मीन को सीढ़ियों के रूप में बदल दिया जाता है। प्रत्येक सपाट टुकड़े के किनारे को ऊपर उठा दिया जाता है जिससे पानी भरा रहे। ये चावल की खेती के लिए सबसे अच्छा है। तो याद रखिएगा कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि सीढ़ी नुमा खेत कहाँ पर होता है तो नागालैंड में होता है ये। साथ ही में इसके में होता क्या है, अब देखिए पहाड़ी जो ज़मीन होगी, जब उसमें बारिश होगी तो सीधे ढलान के माध्यम से पानी नीचे चला आएगा। तो इसीलिए छोटे छोटे टुकड़ों को मतलब छोटी छोटी जगह को सपाट किया जाता है और आगे वाला हिस्सा थोड़ा ऊपर ऊँचा उठाया जाता है, जैसे जो पानी का बारिश बारिश का पानी हो वो एकदम से नीचे ना आए, कुछ देर तक उसमें ठहरे ताकि फसलों, अच्छी फसल हो सके। अब पानी में देखिए चावल की जो खेती होती है उसे पानी की बहुत ही ज़रूरत होती है। चिजामी के लोगों के पास अपने अपने खेत हैं, इसलिए वे इकट्ठे होकर एक दूसरे के खेतों में काम भी करते हैं। वे छः से आठ लोगों को एक समूह बनाते हैं और इकट्ठे मिलकर पहाड़ के एक हिस्से पर घास पतवार साफ करते हैं। जब दिन का काम खत्म हो जाता है तो सारा समूह इकट्ठे बैठकर खाना खाता है। ऐसा कई दिनों तक चलता है जब तक काम खत्म नहीं हो जाता है। तो ये देखिए नागालैंड के पहाड़ी लोगों की एक विशेषता थी। नेक्स्ट है देखिए अरुणा और पारी वेलन, इनकी भी कहानी है। देखिए इसमें कई सारी कहानियाँ हैं। पुदुपेट कलपट्टू से ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ लोग मछली पकड़ना, पकड़कर अपनी आजीविका चलाते थे। तो देखिए पुदुपेट भी एक जगह है जो कहाँ पर है, कलपट्टू के पास ही है और यहाँ पर लोगों का आजीविका का साधन क्या था, मछली पकड़ना। उनके घर समुद्र के पास होते थे और चारों ओर जाल और कैटामरैन मछुआरे की खास तरह की नाव होती है की पंक्तियाँ दिखाई देती हैं। तो याद रखिएगा मछुआरे की जो खास तरह की नाव होती है कैटामरैन कहते हैं उसको। समुद्री इलाके में पहले ही मैंने आपको ऊपर ही बता दिया है कि जो लोग होते हैं मछली पकड़कर आजीविका का साधन होता है, मछली पकड़ना, बेचना, और मछली वो लोग खाते भी हैं, यही उनका आजीविका का साधन होता है। यहाँ पर देखिए इन्हीं की पूरी कहानी बताई हुई है अरुणा और पालीवेलन की। ये लोग कैसे मछली पकड़ते हैं, कैसे कटा कैटामरैन में जाते हैं और ये लोग मछली पकड़ कर लाते हैं, ये सारी कहानी है। इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, छोटे छोटे बच्चों के लिए कहानी के माध्यम से इसमें समझाया है गया है। साथ ही में नेक्स्ट देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका के साधन। ग्रामीण क्षेत्रों में लोग अपनी आय विभिन्न तरीकों से कमाते हैं। कुछ खेती बाड़ी का काम करते हैं, कुछ अन्य काम करके अपनी आजीविका चलाते हैं। खेती में कई तरह के काम शामिल हैं, जैसे खेत तैयार करना, रोपाई करना, बुआई, निराई, कटाई। फसल अच्छी हो इसके लिए हम प्रकृति पर भी निर्भर हैं। इस तरह जीवन ऋतुओं के इर्द गिर्द ही चलता है। बुआई और कटाई के समय लोग काफ़ी व्यस्त रहते हैं और दूसरे समय काम का बोझ कम रहता है। देश के अलग अलग क्षेत्रों में ग्रामीण लोग अलग अलग तरह की फसलें उगाते हैं, फिर भी हम उनके जीवन की परिस्थितियों में और उनकी समस्याओं में काफ़ी समानताएं पाते हैं। तो देखिए देश के अलग अलग जो हिस्से हैं, अलग अलग तरह की कृषि देखने को मिलेगी, अलग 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 चीज़ें लोग उगाते हैं। जहाँ पर मिट्टी जिस चीज़ को उगाने के लिए सही है वहाँ लोग वैसी ही चीज़ें उगाते हैं।
खेती करने में बहुत सारे काम होते हैं। खेत तैयार करना, रोपाई, बुआई, निराई, कटाई सब कुछ किया जाता है, तभी खेती जाके फसल तैयार होती है। लोग कैसे ज़िंदगी बसर करते हैं और कितना काम, कितना कमा पाते हैं, इस बात पर निर्भर करता है कि वे जिस ज़मीन को जोतते हैं वह कैसी है। कई लोग उस ज़मीन पर मजदूरों के रूप में निर्भर हैं। ज़्यादातर किसान अपनी ज़रूरतों को पूरा करने और बाज़ार बेचने के लिए भी फसलें उगाते हैं। तो देखिए, कई लोग तो इसलिए फसलें उगाते हैं कि उनकी अपनी ज़रूरतें पूरी हों, अपना पेट भर सकें। कई लोग उगाते हैं कि बाज़ारों में बेच सकें। कुछ किसानों को अपनी फसल उन व्यापारियों को बेचनी पड़ती है जिनसे वे पैसा उधार लेते हैं। गुजर बसर करने के लिए कई परिवारों को काम की खा, खातिर उधार लेना पड़ता है। तो देखिए, खेती करने के लिए, अपना गुजर बसर करने के लिए कई ऐसे भी किसान हैं जिनको उधार लेना पड़ता है, कर्ज हो जाता है उनके ऊपर, और जिससे वो कर्ज लेते हैं उनको उन्हें अपना जो खेती में जो पैदावार होती है उसको बेचना भी पड़ता है और कम दामों में बेचना पड़ता है, या फिर तब लेना पड़ता है जब उनके पास कोई काम नहीं रहता। ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ परिवार ऐसे हैं जो बड़ी बड़ी ज़मीनों, व्यापार और काम धंधों पर फल फूल रहे हैं। फिर भी ज़्यादातर छोटे किसान, खेतिहर मजदूरों, मछली पकड़ने और परिवारों और गाँव के हस्तशिल्प का काम करने वाले लोगों को पूरे साल रोज़गार नहीं मिल पाता है। तो देखिए, इस पूरे चैप्टर में यही था कि कैसे ग्रामीण लोग अपना जीवन का निर्वाह करते हैं, क्या उनके आजीविका के साधन होते हैं, सारी चीज़ें आप जान गए होंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.